छत्तीसगढ़ में 2024 से 25 में फिर से शुरू हो रहे हैं 5वीं और 8वीं के बोर्ड परीक्षा। छत्तीसगढ़ के शिक्षा मंत्री के ऐतिहासिक घोषणा के बाद सत्र 2024 से 25 में 5वीं और 8वीं कक्षा के छात्रों के लिए बोर्ड परीक्षा फिर से शुरू हो रही है। यह खबर उन सभी छात्रों और अभिभावकों के लिए खुशी की बात है जो लंबे समय से बोर्ड परीक्षाओं की वापसी का इंतजार कर रहे थे। परीक्षा पैटर्न। 8वीं कक्षा, कुल अंक 100, लिखित परीक्षा 80 अंक, प्रायोजनिक कार्य 20 अंक। विषय हिंदी, अंग्रेजी, गणित, संस्कृत, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान। 5वीं कक्षा, कुल अंक 50, लिखित परीक्षा 40 अंक, प्रायोजनिक कार्य 10 अंक। विषय हिंदी, गणित, पर्यावरण, अंग्रेजी। महत्वपूर्ण बातें। आखिरी बार छत्तीसगढ़ में 5वीं और 8वीं की बोर्ड परीक्षा 2019 में आयोजित की गई थी। नया पैटर्न 2024 से 25 की परीक्षाओं में नया मूल्यांकन पैटर्न लागू किया जाएगा, जिसमें लिखित परीक्षा और प्रायोजनिक कार्यों दोनों का महत्व होगा। तैयारी। छात्रों को परीक्षाओं के लिए अच्छी तरह से तैयारी करने की सलाह दी जाती है। यह बदलाव क्यों? छात्रों में मूल्यांकन और शिक्षा के स्तर को बेहतर बनाने के लिए। शिक्षा व्यवस्था में सुधार। यह शिक्षकों और विद्यालयों को बेहतर प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित करेगा। तैयारी और प्रतिस्पर्धा। यह छात्रों को उच्च शिक्षा और प्रतिस्पर्धी परीक्षाओं के लिए बेहतर ढंग से तैयार करेगा। उम्मीदें। यह बदलाव छात्रों को अधिक मेहनत करने और बेहतर प्रदर्शन करने के लिए प्रोत्साहित करेगा। नई शिक्षा नीति के तहत कौशल विकास और समग्र मूल्यांकन पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। यह बदलाव शिक्षा व्यवस्था में क्या बदलाव लाएगा, यह तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन यह निश्चित रूप से छात्रों के लिए एक नया अवसर है अपनी क्षमता को साबित करने और बेहतर शिक्षा प्राप्त करने का।